हेलो एवरीवन, अगर आप हरियाणा में एचपीएससी में ASSISTANT PROFESSOR की तैयारी कर रहे हैं तो हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि जो उसका एचपीएससी का जो एग्ज़ाम होगा उसका PATTERN क्या रहेगा। मेरे से बहुत बच्चों के क्वेश्चन आए थे कि एग्ज़ाम PATTERN क्या रहेगा, तो इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि एग्ज़ाम PATTERN, खाली हम एचपीएससी के ASSISTANT PROFESSOR के एग्ज़ाम PATTERN का डिस्कस करेंगे। ठीक है जी। तो एग्ज़ाम PATTERN की अगर हम बात करें तो इसमें जो एग्ज़ाम है आपका मतलब रिटन एग्ज़ाम होगा। रिटन एग्ज़ाम में भी आपका दो घंटे का एग्ज़ाम होगा, ऑब्जेक्टिव टाइप आपका एग्ज़ाम होगा और उसमें वन फोर्थ नेगेटिव मार्किंग होगी। एचपीएससी के ASSISTANT PROFESSOR का जो एग्ज़ाम होगा वन फोर्थ नेगेटिव मार्किंग होगी, दो घंटे का एग्ज़ाम होगा और ओ एम आर बेस की आपके एग्ज़ाम होगा, O M R objective type जो भी आप उसे बोले वैसा एग्ज़ाम होगा। दो उसमें पार्ट होंगे, एक रिलेवेंट सब्जेक्ट से रिलेटेड, दूसरा हरियाणा की जीएस से रिलेटेड। सौ नंबर का पेपर होगा। अब ये हरियाणा की जीएस से रिलेटेड क्यों आ रहा है? वो इसलिए आ रहा है, जैसे आप किसी भी स्टेट का अदर स्टेट का एग्ज़ाम देने जाते हैं, जैसे गुजरात का देने जाते हैं, पंजाब का देने जाते हैं, या फिर यूपी का, या फिर मतलब अदर स्टेट का देने जाते हैं। स्पेशली हम बात करें गुजरात की और यू मतलब राजस्थान की, पंजाब की, वहाँ पे क्या करते हैं ये लोग ना अपने बच्चों को थोड़ी सी एडवांटेज देने के लिए अपने स्टेट की जीएस के बारे में पूछते हैं। तो यही स्टेप लेते हुए जो हरियाणा का जो एचपीएससी है उसने ये, ये सोचा है कि जो हम लोकल लोग, जो लोकल कैंडिडेट हैं जो वहाँ पे पैदा हुए हैं, तो उन्हें, उन्हें ज़्यादा पता होगा, उन्हें वो चीज़ें आसानी से तैयार कर सकते हैं in comparison to other state. तो ये इस PATTERN के बेसिस पे दस क्वेश्चन जो आपके रहेंगे वो रहेंगे आपके स-, आ, हरियाणा की जीएस से रिलेटेड। दूसरे जो रिलेवेंट सब्जेक्ट से नब्बे क्वेश्चन रहेंगे। और इनकी इसको अब आपको तैयारी कैसे करना है इन, इन क्वेश्चंस की, हम आप जो भी तैयारी से जो आप सब्जेक्ट है जो आपका, जो आपने मास्टर डिग्री में तैयारी किया है, जो नेट जेआरएफ के एग्जाम के टाइम पे तैयार किया है, वही आप क्वेश्चन पढ़ लेना, आपकी उससे तैयारी हो जाएगी। हरियाणा की अगर हम बात करें तो हरियाणा से रिलेटेड अभी जब तक notification नहीं आता है तो आप तब तक आप हरियाणा की जीएस इस एग्ज़ाम के लिए ना पढ़ें, आप अपनी बेसिक वो कर, कर लें तैयारी। जैसे ही notification आए उसके बाद दस नंबर का आएगा, दस नंबर की आपकी तैयारी हो जाएगी, मैं आपकी तैयारी करा दूंगा, मैं इसके वीडियो बना दूंगा उससे रिलेटेड, उसकी, उसकी वो इतनी, अ, टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप मेरे पास, अ, पेपर हैं ओल्ड पेपर कई सब्जेक्ट के, अगर आपके पास ओल्ड पेपर, आपको ओल्ड पेपर चाहिए तो मैं आपको उसके पीडीएफ में प्रोवाइड करा दूंगा, और मैं कुछ ओल्ड पेपर को सोल्व करके उनके वीडियो बना के भी इस पर डाल दूंगा। तो एग्ज़ाम PATTERN से रिलेटेड आपकी कोई क्वेरी हो और तो आप मेरे से।